अरे मेरे और कियारा के ब्रश के साथ ये छोटा ब्रश किसका रखा हुआ है? कियारा कियारा!
क्या हुआ अंशुल?
घर पर कल कोई आया था क्या?
नहीं जी, अभी आया तो नहीं, लेकिन कोई आने वाला है।
ठीक ठीक बताओ ना क्या कहना चाहती हो? और ये छोटा वाला ब्रश किसका है?
मतलब इस घर में कोई नन्हा मुन्ना मेहमान आने वाला है।
इसका मतलब मैं पापा?
अंशुल जल्दी से कियारा को अपनी गोद में उठा लेता है। अरे नीचे उतारो, माँ जी आ जाएंगी।
आने दो, आज तुमने मुझे बहुत बड़ी खुशखबरी दी है। जी तो चाहता है ऑफिस ना जाऊं, आज तुम्हारे साथ घर पर ही रहूं, लेकिन क्या करूं, आज एक इंपॉर्टेंट मीटिंग है। चलो अब जल्दी से मेरा लंच पैक कर दो, मुझे ऑफिस के लिए निकलना है।
कियारा अंशुल का टिफिन पैक करके उसे देती है। नन्हे मुन्ने के घर में आने की खबर से सब बहुत खुश थे। ऐसे ही अब कियारा को चार महीने पूरे हो जाते हैं और अब वो अपनी गोद भराई के सपने देखने लगती है। एक रोज वो अपनी सास से, माँ जी मैं तो अपनी गोद भराई में ना हाथ भर भर के mehndi लगवाऊंगी। लेकिन बहू गर्भावस्था में mehndi नहीं लगवाते, उसकी तासीर ठंडी होती है, साथ ही बुरी चीजों बुरे सायों का भी डर रहता है इसमें। तू ना बस नाम की mehndi मतलब एक टीका सा लगवा लियो, और हाँ, ना ही बच्चे के लिए उसके आने से पहले घर में कोई खिलौने या कपड़े लेना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं होता माँ जी, ये सब पुरानी बातें हैं। अच्छा, अब उन सब में बहुत टाइम है, तू ना जाकर थोड़ा काम कर ले, जितना काम करेगी ना उतना अच्छा होगा इस टाइम में। कुछ दिन बाद एक शाम जब अंशुल घर आता है तो ढेर सारे खिलौने लेकर आता है। वो खिलौने देखकर कियारा बहुत खुश होती है, लेकिन तभी उसके कमरे में उसकी सास आती है। तुम दोनों ने आखिर अपनी मनमानी कर ली ना, मैंने मना किया था ना ये सब खिलौने अभी नहीं लाने चाहिए, बच्चा आ जाए तब ले आते। ऐसे ही कुछ महीने और बीत जाते हैं और कियारा को आठवां महीना लग जाता है। अब कियारा को अपनी गोद भराई का बेसब्री से इंतजार था, लेकिन कियारा को तो अपनी गोद भराई में mehndi लगवानी थी, इसलिए वो mehndi वाले को फोन करके बुक कर लेती है। इधर कियारा की सास कौशल्या भी अपने सभी रिश्तेदारों को फोन करके गोद भराई के फंक्शन के लिए इनवाइट कर लेती है। घर पर सभी ओर डेकोरेशन हो जाती है। फिर गोद भराई से ठीक एक दिन पहले जब कियारा सीढ़ियां उतर रही होती है कि तभी उसका पैर फिसल जाता है और वो सीढ़ियों से गिर जाती है, जिस कारण उसके पेट पर चोट आ जाती है। कियारा जोर से पेट पकड़कर चिल्लाने लगती है। उसकी आवाज सुनकर उसकी सास वहां आती है और अपनी बहू को ऐसे देख वो कांपने लगती है। तभी अंशुल भी जल्दी से वहां आता है और कियारा को जल्दी से अस्पताल ले जाते हैं।
देखिए, हमें बेहद अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आपका बच्चा इस दुनिया में नहीं रहा।
ये सुनते ही कियारा बहुत रोती है। उसने आने वाले बच्चे के लिए कितने सपने देखे थे, साथ ही अपनी गोद भराई पर mehndi लगवाने के लिए भी उसने खूब सपने बुने थे, लेकिन अब उसके सारे सपने टूट चुके थे। अंशुल और कौशल्या भारी मन से कियारा को लेकर घर आते हैं। अपने कमरे में रखे खिलौनों को देखकर कियारा रोने लगती है। तभी कौशल्या कहती है, मैं इसीलिए मना करती थी कि बच्चे होने से पहले खिलौने कपड़े घर में नहीं लाते। अब हो गया ना इतना बड़ा अपशगुन। ये सुनकर कियारा रोने लगती है। अंशुल की भी आंखें भर आती हैं। फिर कौशल्या कियारा को गले से लगा लेती है। बहू, जो हुआ उसे बुरा सपना समझकर भूल जा। शायद भगवान को यही मंजूर था। फिर कौशल्या सब रिश्तेदारों को फोन करके मना कर देती है। कुछ दिन बाद पड़ोस में ही किसी की गोद भराई होती है। कौशल्या कियारा का मन बहलाने के लिए उसे अपने साथ ले जाती है। वहाँ गोद भराई के फंक्शन में होने वाली माँ ने हाथों और पैरों में mehndi लगवाई होती है। साथ ही लोग उसे ढेरों दुआएं दे रहे होते हैं। ये देखकर कियारा फूट फूट कर रोने लगती है। मैंने भी कितने सपने देखे थे अपनी गोद भराई को लेकर कि मैं भी अपने हाथों में mehndi लगवाऊंगी, लेकिन मेरे सारे सपने टूट गए। ऐसे ही कुछ दिन बीत गए। फिर कियारा एक बार फिर गर्भवती हुई। वो अपने इस आने वाले बच्चे को लेकर बहुत केयरफुल होती है। साथ ही वो अपना बहुत ध्यान रखती है, लेकिन अपनी गोद भराई पर mehndi लगवाने का सपना उसका अब भी बरकरार रहता है। ऐसे ही समय बीतता है और अब उसके आठ महीने पूरे हो गए। कौशल्या अपनी बहू की गोद भराई रखती है। सभी मेहमान उसकी गोद भराई में आ जाते हैं। कियारा भी तैयार होकर आ जाती है। आ बेटा, बैठ जा आराम से, कुछ ही देर में रस्में चालू होने वाली हैं। लेकिन वो mehndi, कौशल्या उसे घूर कर देखती है। कियारा घबरा कर बैठ जाती है। फिर कौशल्या इशारा करती है, तभी वहाँ ढोल वाले और mehndi वाले आ जाते हैं। mehndi वाले को देखकर कियारा बहुत खुश होती है। बहू, औरत की जिंदगी में गोद भराई की रस्म बहुत बड़ी होती है, क्योंकि औरत के एक नहीं बल्कि तीन जन्म होते हैं। पहला वो जब किसी की बेटी बनकर आती है, दूसरा जब वो किसी की पत्नी बनती है और तीसरा जब वो माँ बनती है। और गोद भराई की रस्म इसलिए की जाती है ताकि आने वाले बच्चे को इतनी दुआ और आशीर्वाद मिले कि उसका जन्म तकलीफ के साथ न होकर खुशियों के साथ हो। आज ये गोद भराई की रस्म बहुत खास है तेरे लिए, और इस दिन तेरी खुशी पूरी ना हो ऐसा भला कैसे हो सकता है। आज मेरी बहू के हाथों में ऐसी mehndi लगाइए कि सब देखते ही रह जाएं, और मेरी दुआएं हैं कि तेरे आने वाले बच्चे को मेरी भी उम्र लग जाए। अपनी सास की बातें सुन कियारा की आंखों में आंसू आ जाते हैं और वो अपनी सास के गले लग जाती है। इसके बाद उसके हाथों में mehndi लगती है और सब उसे ढेरों आशीर्वाद और दुआएं देकर उसकी गोद भराई करते हैं।
मीरा, ओ मीरा, चल तो जल्दी से आटा गूंथ दे, मैं फटाफट रोटियां सेक दूंगी। नहीं माँ, मैं नहीं गूंथ पाऊंगी, मैंने mehndi लगा ली है हाथ पर।
क्या सुबह सुबह तू फिर mehndi लगाकर बैठ गई? बड़ी मक्कार है सच में, काम में मदद ना करनी पड़े इसलिए जब देखो mehndi लगाकर बैठ जाती है। चल जल्दी से हाथ धोकर आ मेरे पास, मुझे काम पर जाने के लिए देर हो रही है। माँ बस आज कर लो ना, देखो ना मैंने कितनी मेहनत से कितना सुंदर डिजाइन बनाया है। लेकिन जैसे ही उसकी नजर मीरा के हाथों पर पड़ती है, उसका गुस्सा पल भर में गायब हो जाता है। वो मीरा से कहती है, अरे वाह मीरा, तूने तो बड़ी सुंदर mehndi लगाई है। हाँ माँ, वो शांति दीदी ने मुझे एक किताब दी थी कल, उसमें बड़े सुंदर सुंदर डिजाइन बने हैं, बस उसी में से देखकर लगाई है मैंने। सुंदर है ना? हाँ बहुत सुंदर है। <laughs> अरे लेकिन मुझे तो, ओफो, फिर लगा लिया ना तूने बातों में, पहले से ही देर हो रही है, ऊपर से तू भी mehndi लगाकर महारानी जैसे बैठ गई है। माँ तुम इतना परेशान क्यों होती हो? एक दो घंटे में जब मेरी mehndi सूख जाएगी तो मैं घर के सारे काम कर दूंगी। मीरा की बात मानकर कावेरी काम पर चली जाती है। वो एक बड़ी सोसाइटी के घरों में काम करती थी और इसी काम से कावेरी और मीरा का गुजारा चलता था। कावेरी के पति की कई साल पहले एक सड़क हादसे में मौत हो गई थी। तब से कावेरी पर ही सारी जिम्मेदारी थी। मीरा भी घर के कामों में उसका पूरा हाथ बटाती थी। मीरा को mehndi लगाना बहुत पसंद था। उसने अपने घर के पीछे mehndi के कई सारे पौधे लगा रखे थे, जिनका वो बहुत ख्याल रखती थी। वो अपने हाथों से mehndi के पत्तों को पीसकर अपने हाथों में लगाने के लिए तैयार करती थी। फिर एक दिन, मीरा, हमें इस जगह पर थोड़ी मोड़ी खेती कर लेनी चाहिए। ये mehndi के पौधों से कुछ कमाई थोड़े ही हो रही है, खेती कर लेंगे तो कुछ पैसे ही बन जाएंगे। नहीं माँ, मेरे mehndi के पौधों को हाथ भी मत लगाना, बाजार से mehndi खरीदने के तो पैसे हैं नहीं हमारे पास, अब इन्हें तो रहने दो। ये कहते हुए मीरा की आंखों में आंसू थे। कावेरी उसके सिर पर हाथ रखते हुए कहती है, मीरा मैं जानती हूँ तुझे mehndi लगाना बहुत अच्छा लगता है, लेकिन बेटा अपनी हालत तो तुझे पता ही है ना, मैं कितनी मुश्किल से। माँ सब समझती हूँ मैं, जाओ कर लो जो करना है। <laughs> इतना कहकर मीरा रोते हुए वहां से चली जाती है। कावेरी को उसके लिए बुरा लग रहा था। वो मीरा की mehndi के पौधों को कुछ नहीं करती। ऐसे ही कई दिन गुजर जाते हैं। ज्यादा काम करने की वजह से कावेरी की तबीयत खराब रहने लगी। वो बहुत जल्दी जल्दी बीमार पड़ने लगी। तो मीरा ने उससे कहा, माँ तुम रहने दो, तुम्हें बुखार है, रात भर सोई नहीं हो, मैं चली जाती हूँ काम पर। नहीं मीरा, तू कैसे? ना नहीं, मैं ठीक हूँ, मैं जाती हूँ। कावेरी जैसे ही उठकर चलने की कोशिश करती है, अचानक उसे चक्कर आ जाता है। मीरा उसे सहारा देकर बिस्तर पर लिटा देती है और उससे कहती है, बस माँ, अब तुम आराम करोगी और काम पर अब से मैं जाऊंगी। कावेरी घर पर रहकर आराम तो कर रही थी, लेकिन वास्तव में उसे अच्छे इलाज की भी जरूरत थी, जिसके लिए पैसे थे नहीं। दूसरी तरफ अब हर रोज मीरा काम पर जाती और लौटकर घर के भी सारे काम उसे ही करने पड़ते थे। इस सब में उसे mehndi लगाने का बिल्कुल भी वक्त नहीं मिल पाता था। <coughs> मीरा, कितने दिन हो गए <coughs> तूने mehndi नहीं लगाई? आ, हाँ माँ, बस मन नहीं कर रहा। अच्छा, mehndi लगाने का तेरा मन नहीं? आ, मैं सब जानती हूँ, मैंने बिस्तर पकड़ लिया है और मेरी फूल सी बच्ची पर सारे काम पड़ गए हैं। अब बस बहुत हो गया आराम। मीरा जा, तू जाकर mehndi लगा ले, आज मैं जाऊंगी काम पर। नहीं माँ, तुम कहीं नहीं जाओगी, मैं कर लूंगी सब। और मैं सच बोल रही हूँ, मैं बड़ी हो गई हूँ, ये mehndi वेहंदी का अब मुझे शौक नहीं। इतना कहकर मीरा काम पर जाने के लिए घर से निकल जाती है। कावेरी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। मीरा सोसाइटी के कई घरों में काम करती थी। उन्हीं में से एक घर आरती का भी था। उसके घर पर तीज का त्योहार बड़े धूमधाम से मनाया जाता था। तीज की तैयारियों में मीरा भी मदद कर रही थी। इसी बीच, अरे ऐसे कैसे, मैंने सारे रिश्तेदारों को बुला लिया है, मेरी सारी फ्रेंड्स भी आने वाली हैं, मैं क्या कहूंगी उन्हें? फोन पर काफी देर बहस करने के बाद आरती फोन रख देती है। उन्हें उदास देखकर मीरा उससे पूछती है, क्या हुआ मैडम जी, आप कुछ परेशान लग रहे हो? हाँ मीरा, बड़ी मुसीबत हो गई। कल तीज का फंक्शन है, मैंने सबको mehndi लगवाने के लिए यहीं बुला लिया है और आखिरी मौके पर ये पार्लर वाली धोखा दे गई। कह रही है कल नहीं आ पाएगी। अब क्या होगा, इतनी जल्दी कौन तैयार होगा सबको mehndi लगाने के लिए? अ, मैडम जी, वैसे मैं भी ठीक ठाक mehndi लगा लेती हूँ। अरे हाँ, कावेरी ने मुझे बताया तो था एक बार कि तुझे mehndi लगाने का बहुत शौक है। वैसे मुझे तो कोई परेशानी नहीं है, तू देख ले बेटा, बहुत सारे हाथ लगाने होंगे और mehndi बढ़िया लगनी चाहिए सबके। आप बिल्कुल चिंता मत करिए मैडम जी, मैं सब अच्छे से करूंगी। बहुत दिनों बाद मीरा के चेहरे पर खुशी थी। उसने घर पहुंचते ही mehndi के खूब सारे पत्ते तोड़कर पत्थर पर पीसना शुरू कर दिया। ये देखकर कावेरी ने मीरा से कहा, अरे मीरा, शाम हो गई है, अब mehndi मत लगा, मौसम भी ठंडा है बेटा। ये mehndi मैं अपने लिए नहीं पीस रही माँ, वो पांचवें फ्लोर वाली मैडम जी है ना, कल उनके यहाँ लगानी है। अच्छा बेटा, पर ध्यान से बेटा, वो बड़े लोग हैं, कोई गलती ना हो जाए। माँ तुम बिल्कुल चिंता मत करो, mehndi लगाने में मुझसे कभी कोई गलती हो ही नहीं सकती। मीरा खूब सारी mehndi तैयार करके अगले दिन आरती के घर पहुंच जाती है। वो अपनी mehndi को कोन में भरने लगती है कि तभी आरती की एक फ्रेंड आरती से, आरती ये किसे बुला लिया तुमने? मैंने जिस पार्लर का नंबर दिया था तुम्हें, उससे बात नहीं हुई क्या? हुई तो थी, लेकिन उसने आखिरी वक्त पर मना कर दिया। तुम बिल्कुल चिंता मत करो, ये मीरा है, मेरी हाउसमेड है ना कावेरी, ये उसी की बेटी है, बहुत अच्छी mehndi लगाती है ये। ओफो आरती, तुम भी ना, पार्लर की बात अलग होती है, उन लोगों का मटेरियल ब्रांडेड होता है, mehndi के रचने की गारंटी मिलती है वहां से। और इसकी mehndi तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रही, इस पर तो कोई लेबल तक नहीं है, अगर कुछ गलत रिएक्शन हो गया हाथों पर तो। आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए मैडम जी, ये mehndi मैंने खुद पीस कर तैयार की है। मेरे पास बहुत सारे mehndi के पौधे हैं, इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है जो आपके हाथों को नुकसान दे। ना भाई ना, सॉरी आरती, बट मैं अपने हाथों को लेकर कोई रिस्क नहीं ले सकती। तुम सब लगवाओ, मैं तो पार्लर जाकर ही लगवाऊंगी। इतना कहकर आरती की दोस्त शालिनी वहां से चली जाती है। आरती मीरा को इशारा देकर काम शुरू करने को कहती है।
अरे वाह, मानना पड़ेगा, इस बच्ची ने कमाल की मेहंदी लगाई है। मुझे तो नहीं लगता कि इस मेहंदी का वैसा रंग आएगा जैसा पार्लर वाली मेहंदी का आता है। अब बस भी करो शालिनी, मेहंदी कैसी रचेगी ये कल तक पता चल ही जाएगा ना। बच्ची है वो, उसे इस तरह डराओ तो मत। अरे मुझे क्या, मेरे हाथ कौन सा खराब होने वाले हैं, तुम ही लोग लगवाओ और तुम ही भुगतना। शालिनी गुस्से में वहाँ से चली जाती है। उसे पूरा यकीन था कि मीरा की मेहंदी रचेगी नहीं, साथ ही हाथों पर उसका गलत रिएक्शन भी हो सकता है, लेकिन जो हुआ वो इससे बिल्कुल अलग था। अगले दिन मीरा के घर पर, अरे मैडम जी आप यहाँ? आपने तो आज काम पर आने के लिए मना किया था ना, मैं इसीलिए नहीं आई। हाँ हाँ, कल तुम कितना थक गई थी, इसीलिए मैंने आने को मना किया। मैं यहाँ तुम्हें काम पर बुलाने नहीं बल्कि किसी और काम से आई हूँ, अंदर नहीं बुलाओगी? अरे माफ कीजिएगा मैडम जी, आइए अंदर आइए। आरती को देखकर कावेरी भी बिस्तर से उठकर खड़ी हो जाती है। आरती के साथ उसकी दोस्त शालिनी भी थी। मीरा उन दोनों को पानी देते हुए कहती है, ये लीजिए मैडम जी, मेहंदी तो ठीक से रची ना मैडम जी? ये तुम्हें मैं नहीं शालिनी बताएगी। फिर शालिनी अपने हाथ मीरा की तरफ बढ़ा देती है। उसके हाथों पर कई जगह छाले पड़े हुए थे। ये देखकर मीरा उससे कहती है, अरे ये ये क्या हुआ मैडम जी? मैंने तुमसे मेहंदी नहीं लगवाई, उल्टा तुम्हारा अपमान करती रही, उसी की सजा मिली है मुझे। मैंने सबसे महंगे वाले पार्लर में जाकर मेहंदी लगवाई। मैंने उनसे जोर देकर कहा कि मेहंदी का रंग बहुत बढ़िया आना चाहिए। इस चक्कर में उन्होंने पता नहीं क्या क्या मिला दिया मेहंदी में और मेरे हाथों का ये हाल हो गया। और दूसरी तरफ तुम्हारी मेहंदी जिसने भी लगवाई उसके हाथों की रंगत ही अलग है। देखो आरती के हाथ देखो जरा। आरती ने अपने हाथ आगे बढ़ा दिए, जिन पर मीरा के हाथों से लगी मेहंदी का बहुत ही अच्छा रंग चढ़ा था। फिर आरती कावेरी के पास जाकर उससे बोली, बस कावेरी, ये झाड़ू पोछा और बर्तन बहुत करवा लिए तुमने मीरा से, ये अब वो करेगी जो इसे करना चाहिए। जी क्या मतलब मैडम जी? ये अब मेहंदी लगाएगी सबके हाथों पर। हमारी एक दोस्त का अपना ब्यूटी पार्लर है, उसे मीरा का काम और उसकी मेहंदी की क्वालिटी बहुत अच्छी लगी। वो मीरा को अपने यहाँ काम देना चाहती है, अच्छे पैसे भी देगी वो मीरा को, और तो और वहाँ रहकर मीरा पार्लर के दूसरे काम भी सीख पाएगी। आरती की बात सुनकर कावेरी की आंखों में आंसू आ जाते हैं। वो हाथ जोड़कर आरती का शुक्रिया अदा करती है। मीरा भी बहुत खुश थी। अब न सिर्फ वो अपना मेहंदी लगाने का शौक पूरा कर सकती थी, बल्कि अच्छे पैसे कमाकर अपनी माँ का इलाज भी करवा सकती थी।